पौराणिक कथाओं के मुताबिक माता लक्ष्मी ऋषि भृगु की पुत्री थीं, जिनकी माता का नाम था ख्याति। एक बार की बात है, लक्ष्मी जी के लिए स्वयंवर का आयोजन किया गया, परंतु माता लक्ष्मी मन ही मन विष्णु जी को पति के रूप में स्वीकार कर चुकी थीं। मगर ब्रह्मा जी के मानस पुत्र यानी नारद मुनि भी लक्ष्मी जी से विवाह करने के इच्छुक थे। उन्होंने सोचा कि यह राजकुमारी हरि रूप पाकर ही उनका वरण करेगी। तब नारद जी विष्णु भगवान के पास हरि के समान सुंदर रूप मांगने पहुंच गए, जिसके बाद भगवान विष्णु ने नारद जी की इच्छा के अनुसार उन्हें हरि रूप दे दिया। हरि रूप लेकर जब नारद माता लक्ष्मी के स्वयंवर में पहुंचे तो उन्हें विश्वास था कि राजकुमारी उनके गले में ही वरमाला डालेगी, परंतु ऐसा नहीं हुआ। राजकुमारी ने नारद को छोड़कर भगवान विष्णु के ही गले में वरमाला डाली। जब इस कारण नारद जी वहां से उदास होकर लौट रहे थे तो रास्ते में एक जलाशय में उन्होंने अपना चेहरा देखा, जिसे देख वह हैरान रह गए। उन्होंने देखा कि उनका चेहरा बंदर जैसा लग रहा था। चूंकि नारद जी ने भगवान विष्णु को हरि रूप देने के लिए कहा था, इसलिए उन्होंने नारद जी को बंदर रूप दिया था। क्योंकि कहा जाता है हरि का एक अर्थ विष्णु होता है और एक अर्थ वानर भी होता है, इसलिए श्री हरि विष्णु जी ने नारद मुनि को वानर रूप दिया था। अपना चेहरा देख नारद मुनि को ज्ञात हो गया कि भगवान विष्णु ने उनके साथ छल किया है। उन्हें भगवान विष्णु पर बड़ा क्रोध आया, जिसके उपरांत नारद जी सीधा बैकुंठ पहुंचे और आवेश में आकर भगवान को श्राप दे दिया कि आप मनुष्य रूप में जन्म लेकर पृथ्वी पर जाएंगे। जिस तरह इस समय मुझे स्त्री का वियोग सहना पड़ा है, उसी प्रकार आपको भी वियोग सहना होगा। कहा जाता है यही कारण है राम और सीता के रूप में जन्म लेकर विष्णु और देवी लक्ष्मी को वियोग सहना पड़ा।